हेलो एवरिवन आज मैं आप लोगों को एड्मान डिग्रेडेशन मैथड जो की एंड टर्मिनल प्रोटीन सीक्वेंसिंग के लिए यूज होता है उसके बारे में पताने जा रही हूँ यह topic आपको gate और net examination के लिए काफी help करेगा उसमें पूछा जाता है और इसको आप लोग एक बार अच्छे से समझ लेंगे तो याद भी हो जाएगा बहुत जादा tough नहीं है तो देखिए एड्मान डिग्रेडेशन मैथड जो की protein sequencing के लिए यूज होता है उसको जैसा नाम से पता चल रहा है एड्मान ने डेवलाब किया था 1950s में धीक है इससे ये भी पता चल रहा है नाम से की जो protein sequencing की जाती है वो end terminal end से की जाती है जैसा कि हमें पता है protein मे दो ends होते है तो यह starting मतलब end terminal end से ही protein की sequencing करने में help करता है थीक है अब देखिए इसमें जो हम अadece और एडमान डिग्रडेशन मेथड से प्रोटीन की सीक्वेंसिंग करते हैं तो उसके पहले में प्रोटीन को कुछ फ्रीट्मेंट देने होते हैं ट्रीटमेंट इसली देना पड़ता है क्योंकि एडमान सीक्वेंसिंग में जो यूजड होने वाले प्रोटीन्स होते हैं या पैप्टाइट्स होते हैं वो शॉर्ट लेंथ के होने जाहिए तभी यह टेकनीक है वो अपलाई हो पाएगी जैसे एडमान सीक्वेंसिंग के लि सबसे पहले उस प्रोटीन के 3D स्ट्रक्चर को हमें लीनिराइज करना होगा लीनिराइज करने के बाद ही हम उसको कट करेंगे शॉर्ट पैप्टाइट्स में और तब एडमान सीक्वेंसिंग के लिए यूज़ करेंगे तो देखिए पहला इस्टप लिखा है आईसोलेट करना पड़ेगा उसको प्यूरिफाइज करना पड़ेगा और जो जीतने भी इंप्यूरिटी मी स्ट्रक्चर में घोगे êtes यह polypeptide का जब linear structure हमें मिल जाएगा उसके बाद हम उसको cutting करने के लिए और छोटा बनाने के लिए उसमें trypsin या CNBR का treatment देंगे sinogen bromide या trypsin के treatment से जो polypeptide होगा वो smaller fragments में cut हो जाएगा जिसको हमें small peptides अब कह सकते हैं उसके बाद जो यह small peptides हमें मिलेंगे solution में उनको SDS page से हम separate कर लेंगे और separate करने के बाद individual bands को हम use करेंगे sequencing के लिए ठीक है page में से हम उसको purify कर लेंगे page के gel में से और sequencing के लिए use करेंगे अब देखे एडमान sequencing में क्या क्या steps होते हैं उसको हम detail में समझेंगे सबसे पहले एडमान sequencing जो होगी वो तीन steps में complete होगी जिसके नाम आपको याद करने है ट्रिपल सी करके भी आप इसको याद कर सकते हैं सबसे पहला है coupling दूसरा है cleavage और conversion तो coupling cleavage और conversion तीन step में यह पूरा होता है एडमान sequencing coupling में क्या होता है कोई एक reagent होता है जिसके साथ हम उसका treatment कराते हैं या coupling कराते हैं जब treatment हो जाता है तो जो भी product बनता है उसको cleavage करते हैं और cleavage करने के बाद उसको stable बनाने के लिए उसको stable जो भी stable conversion करते हैं एक ऐसे molecule में जो काफी time तक stable रहे तो देखिए सबसे पहला है हमारा coupling coupling phase में हम क्या करते हैं phenyl isothiocyanate या PITC reagent का use करते हैं जिसको हम edman reagent भी कहते हैं इस edman reagent की खास बत क्या होती है कि यह alpha amino group के साथ ही react करता है alpha amino group क्या होगा जो free amino group होगा जो कि amino acid में होता है तो उसको alpha amino group कहते हैं जो कि end terminal end पे ही होगा जैसे अगर हम protein का sequence बनाएंगे तो कैसा होगा प्रोटीन में सबसे पहले हमारा NH2 ग्रूप होता है, उसके बाद एक कार्बन होता है, कार्बन के साथ R ग्रूप लगा होता है, एक H लगा होता है, उसके बाद कार्बोनिल कार्बन होता है, और फिर यहां दूसरा अमाईनो ऐसे स्टार्ट होता है, इसके बाद फिर से तो हमारा जो पहला amino acid यहां तक है ठीक इसको हमें convert करना है तो यह वाला जो nitrogen है हमारा यह alpha amino group कहलाएगा क्योंकि यह alpha carbon से चुड़ा है यह alpha carbon है तो यह alpha nitrogen होके हमारा तो alpha amino group के साथ ही react करता है कौन PITC ठीक है तो यह हमारा phenyl thaiocarbamoyl derivative बन जाता है जब हम PITC की जो हमारा peptide के साथ reaction कराते है ठीक है peptide के साथ reaction कराएंगे तो PITC and alpha amino group के साथ ही reaction करेगा ठीक है तो हमने क्या किया PITC add कि और PITC ने alpha amino group के साथ reaction करके क्या बना लिया PTC derivative बना लिया फिनाल थायो का अर्बमोल डेरिवेटिव बना लिए अब क्या करेंगे हम क्लीवेज करेंगे इस्ट्रॉंग एसिट की प्रिजेंस में जो कि हमारे ट्राइफ्लोरोस्टिक इसट का यूज करते हैं टी एफे इसको शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं कृशिड किन इसट्रॉंग एिसट को करेंगे क्लीवेज़ करने के लिए जो की हमारा फिस्ट प्रेस प्रयूकार्य मॉल बनाया अब इसको यहा है कट करना है first यह हमारा peptide bond यहां से कट करना है तो इसके लिए हम क्या यूज करते हैं कट करने के लिए tri-fluoroastic acid यूज करते हैं लेकिन बिल्कुल anhydrous condition में होना जाए water बिल्कुल भी नहीं होना जाए क्योंकि अगर water होगा और acid होगा तो water क्या करेगा दूसरे bonds की ही भी hydrolysis करने लग जाएगा जो कि इसके बाद के peptide bonds होगे लेकिन हमको केवल यही वाले bond का करना है तो anhydrous acid का यूज करना पड़ेगा ठीक है तो anhydrous acid का यूज करने के बाद पहला peptide bond तूटेगा और क्या हो जाएगा एजट डेरिवेटिव मतलब अनि लीनो थायो एजो लीनोन derivative के फॉर्म में जो हमारा पहला यह amino acid है वो अलग हो जाएगा ठीक है जो भी एक intermediaid बनेगा cyclic intermediate उसके फॉर्म में वो अलग हो जाएगा तो cleavage में क्या हुआ इस bond को या first अजट डेरिवेटिव बना था वो बहुत जादे stable नहीं होता है उसको हम क्या करते हैं stable बनाते हैं तो दिखिए after separation of AZT derivative the remaining peptide is used for another round of reaction with PITC अब AZT derivative बन गया और अलग हो जाएगा वो तो क्या करेंगे जो हमारा बचा हुआ peptide है उसको दुबारा से use करेंगे PITC से label करके या उस reaction कराके दूसरे amino acid को भी निकालेंगे पहला तो निकल गया AZT के form में तो जब AZT के form में जो निकला है वो stable नहीं है तो उसको हम क्या करेंगे conversion करेंगे करेंगे AZT का किसमे एक stable form में conversion करेंगे जिसको हम लोग कहते है फिनाइल थायो हाइडेंटियोन उसके लिए हम extraction कर लेंगे यूज करेंगे organic solvent ethyl acetate का यूज करते है तो AZT residue जो होता है उसको हम separate करते है इथायल acetate के presence में extract करते है और उसको stable form में convert करते है फिनाइल थायो हाइडेंटियोन में और इसी का यूज करते हैं हम किसमें HPLC करने में जिससे हम PTH derivative जिसमें की amino acid भी लगा हुआ है उसको identify कर सकें तो यी reverse phase HPLC के method से इसको हम separate और identify कर सकते है ठीक है अब देखिए अड्मा सीक्वेंसिंग की advantages क्या क्या है advantage क्या है कि amino acid की information को बताता है किसी भी protein या peptide में without use of any protein database ठीक protein database की कोई ज़रोत नहीं पड़ती है अपना manually हम इसमें एक एक amino acid की information निकाल सकते है यह accurate भी होता है लेकिन analyze amino acid sequence one by one without disturbing other peptide bond मतलब कि क्या करता है एक एक amino acid या एक एक peptide bond को internal sequence से back करता चला जाता है एक बर में एक को ही करता है दूसरे peptide bonds को break नहीं करता क्यों क्योंकि हम anhydrous condition यूज करते है water का यूज नहीं करते है तो इस सब एड्वांटेजेस है अब डिसएड्वांटेजेस कुछ भी है इसके देखी क्या है सबसे पहला डिसएड्वांटेज तो यह की time consuming process है जिसमें cost भी बहुत high होती है और यह multiple proteins का एक साथ analysis नहीं कर सक करता ठीक है एक बर में एक ही protein या peptide को analyze करने की काम में आता है और अगर इसमें N-terminal alpha-mino group modify हो जाता है या cycle के form में involved होता है तो इसको भी हम इस method से इंटर्माइन नहीं कर पाएंगी क्योंकि PITC को क्या चाहिए alpha-mino group जो की free होना चाहिए अगर PITC को alpha-mino group नहीं मिलेगा यह modified होगा अगर यह मतलब जैसे किसी acetylation या किसी और ring के form में involved होगा तो इसको वो identify नहीं कर पाएंगा और क्या होगा फिर वो reaction नहीं करेगा तो alpha-mino group modify नहीं होना चाहिए ठीक है इसके अलाबा क्या है determined short sequence इसमें जो amino acid यूज करते हैं उसकी length जो peptide यूज करते हैं उसकी length 50 amino acid से जादा नहीं होने चाहिए जादा लंबे peptides ले लेंगे तो भी hinder करेगा यह reaction नहीं कर पाएगा क्योंकि क्या होगा बहुत सारे जो groups हैं आर ग्रुप्स उनमें आपस में क् पाएगा तो reaction होने में problem होगी तो 50 amino acid के ही peptides हम यूज करते हैं एडमान sequencing के लिए ठीक है तो यह आप देख लीजेगा इपा मैं फिरसे में revision करवा देती हूं सबसे पहले हम क्या करेंगे हम amino acid जो भी peptide हम लेंगे उसको peptides जब convert हो के मिल जाएंगे तो उसके बाद सबसे प करेंगे अलग करने के बाद क्या बन जाएगा एजटी derivative के फॉर्म में अलग हो जाएगा एजटी derivative इस्टेबल नहीं होगा इसको हमें stable बनाने के लिए फिनायल थायो हाइडेंटियों के फॉर्म में convert करके HPLC से एनलाइज कर लेंगे इतना ही है इसमें स्कावे नोट्स ही दिया हुआ है और इसके नोट्स में आप लोगों को telegram channel पर भी available करवा दोंगी ठीक है तो thank you